मैं हूँ मानिक चंद्र दीडिसी क्रॉप साइंस प्राइबेट लिम्टेड का मैं MDO यानि मार्केट डव्लमेंट ऑफिसर के पद पर मैं एमपलाई हूँ आज मैं कोसांबी में एक जो गाओं का नाम है जलालपुर्टेगाई हम आज यहां पर आया है यहां पर आलु कि केटी में कैसे हमने पावर मैक्स का इस्तिमाल क्राया और यहां पर आलु में बहुत ही जबर्जस्ट result आया है आज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जो किसान है वो हमारे सामने है आज सर आपका नाम क्या है ? विजयायादो विजय आदो सर ये कौन सा एरिया है जलाल पुटेंगाई थोड़ा सा सर आवाज में तेज बूली सर ये कितना आलू आपने लगभग साढ़े चार वीगा सर ये बताइए इसको साढ़े चार वीगा में आपने ये ये क्या है पावर मैक्स जी जी तो इसको कितना मतलब इसका रेजल्ट कैसा रहा सर आप तो सर ये देखिए ये पावर मैक्स है इसमें इसमें जो कंबिनेशन है यूमिक एसिड और पॉल्विक एसिड इसका कंबिनेशन है और ये इसमें जो कंबिनेशन है 85 परसेंट यूमिक एसिड है और 15 परसेंट इसमें पॉल्विक एसिड है इन आपने सारे चार वीगा में और अभी ये दस तारीक को आज आट साथ तारीक है और आप थोड़ा सा दिखाएंगे यह देखिए आलू है यह बराबर साइस का यहां पर देख लीजिए जैसे कि यह देखिए आलू एक बराबर साइस का है और कोई भी इसमें चेचक की चेचक के कोई बीमारी नहीं चमकदार सांधार और बराबर कहीं से खोते हैं तो यह आलू का यह देखिए एक बराबर साइस का यह आलू है और बहुत ही सांधार है तो मैं सर से पूछना चाहूंगा कि सर पावर मैक्स का परयोग अच्छा रहा सथ वह तो सर कैसे इसको मतलब किसानों के लिए क्या कहना चाहें इसमें कोई दिक्तत नहीं ना कोई रोग आप देखिए आपके सामने विजय यादो जी है और यह जलाल बुल टेगाई के अंतरगत आता है यह देखिए आलू कहीं से भी खोदते हैं कहीं से भी तो यह आलू का हम लोगों ने रेजर्ट है ऐसा नहीं है कि यह कहीं से भी खोदेंगे तो यह